Welcome guys, तो आज हम बात करने वाले हैं कि SVG और Animation kaise download kare और whiteboard animation kaise banaye। तो सबसे पहले हम doodlify खोल लेते हैं और उसके बाद प्रोजेक्ट क्रिएट करते हैं कोई भी नाम देके। उसके बाद हमें करना कुछ नहीं होता, सिर्फ आपको जाना होता है जहाँ पे ये आइकन दिख रहा है आपको, लोटी Animation में आपको वेबसाइट मिल जाएगी लोटी फाइल्स डॉट कॉम, वहाँ से उसे खोलना है। तो वो आपको कुछ इस तरह से दिखेगी। ये नीचे आपको दिख रहे हैं काफ़ी सारे animations हैं जो आप अपनी वीडियो के लिए डाउनलोड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। और आगे देखते हैं, ये देखिए, मैं देख लेता हूँ, अगर मुझे कोई इनमें से पसंद आता है तो मैं वो डाउनलोड करके आपको दिखाता हूँ। चलिए अब देखते हैं कि डाउनलोड कैसे करना है। पहले पसंद कर लेते हैं और ये वाला, ये मुझे काफ़ी सही लग रहा है, इसे हम ले लेते हैं। इसे सिलेक्ट करने के बाद आपको क्या करना है, ये ऊपर आपको ऑप्शन दिख रहा होगा ब्लैक वाला, वहाँ से आपको लोटी फाइल्स डाउनलोड करनी है। और आप जिप फाइल्स भी डाउनलोड कर, कर सकते हैं, लेकिन वो फाइल वो, अ, जिप फाइल आपको अनजिप करनी पड़ेगी, तो आप ऊपर वाली फाइल ही डाउनलोड करें, लोटी फाइल। तो वो डाउनलोड हो गई है और डाउनलोड होने के बाद उसे हम देखते हैं कहाँ है, और ये, ये रही। और हम इसे सिंपली अप्लाई कर सकते हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। यहाँ से हम टेक्स्ट ऐड कर लेते हैं, how to download more animations and SVG file, done. तो ये ज़्यादा बड़ा है, मैं एक काम करता हूँ, पहले इसमें हाफ सेलेक्ट कर लेता हूँ और आधा आधा करके मैं इसे यूज़ करूँगा। इसे मैं कट कर लेता हूँ, बाद में दोबारा पेस्ट करूँगा। इसे इंसर्ट करता हूँ। इंसर्ट करने के बाद इसे सिर्फ एक तरीके से आपको सिलेक्ट कर, एक जगह इसे सेट करना है अच्छे से, साइज़ वगैरह सेलेक्ट करके, और इसे हम कर लेते हैं। तो अगर आपको समझ नहीं आया कि डाउनलोड कैसे किया मैंने, तो आप वीडियो पे बने रहें, वीडियो लास्ट तक देखें, तो मैं आप, आपको क्लियरली समझा दूंगा, आपको समझ भी आसानी से आ जाएगा। तो पहले इसे हम सेट कर लेते हैं जै-, अ, जैसे हमें ज़रूरत है, जितना जैसे हमें अट्रैक्टिव लगता है, अच्छा लगता है, तो उसके अकॉर्डिंग हम इसे सेट कर लेते हैं। तो ये अब यहाँ पे काफ़ी सही लग रहा है। तो चलिए एक बार, अ, ओके, ये सही लग रहा है।
अब यहाँ पे एक और लेयर लेते हैं हम, प्लस पे क्लिक करेंगे तो एक और लेयर ऐड हो जाएगी। ये लेयर ऐड हो गई। और लोटी Animation में जाके लोटी फाइल्स डॉट कॉम पे आपको जाना है, कहीं आपको किसी भी वेबसाइट की ज़रूरत नहीं है, या फिर आपको कहीं अदर, अगर आपको अलग से डाउनलोड करने हैं तो अलग से भी आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो है काफ़ी अच्छे और अट्रैक्टिव animations और आपके जो एस वी जीज दिए हुए हैं जो कलरफुल भी हैं और यूज़ करने में, अ, अ, डाउनलोड करने में भी बहुत आसान, ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना होता। सिंपली आपको अपना फेवरेट Animation और एस वी जी आप बोल सकते हैं तो वो सिलेक्ट करना है और सिलेक्ट करने के बाद सिंपली आपको डाउनलोड करना है। आपको जो ये डाउनलोड करना है ये, अ, लोटी Animation वाली फ़ाइल आप डाउनलोड करें। अगर आप जिप फाइल डाउनलोड करेंगे तो वो आपको अनजिप करनी पड़ेगी, उसके लिए अदर सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी। लेकिन सिंपली आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ ऊपर क्लिक कीजिए, डाउनलोड का आइकन है और ये लोटी वाली फाइल डाउनलोड हो गई। ये देखिए ये डाउनलोड हो गई और मैंने इंसर्ट कर ली है इसे। और यहाँ पर टेक्स्ट डालते हैं कुछ भी, इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं, ओके नहीं है आपको, ओके इंसर्ट करते हैं। अब इसे अपने अकॉर्डिंग आप सेट कर लीजिए। सेट करने के बाद देखते हैं कोई और Animation या क्लिप आर्ट हमारे काम आ सकता है। तो ऐसे ही मैं एग्जांपल के लिए आपको बता रहा हूँ, कोई मैं प्रोफेशनल वीडियो नहीं बना के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैंने ये Animation सेलेक्ट किया है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि ये वीडियो कैसे बना और कैसे मैंने बनाया तो, अ, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मेरी पहली वीडियो का, जिसमें मैंने क्लियरली बताया है और बहुत ही इत्मीनान से कि कैसे कैसे कौन सा ऑप्शन काम करता है या कौन सा टूल्स काम करता है। तो चलिए सिलेक्ट कर लेते हैं अब ये और इसे अपने अकॉर्डिंग सेट कर लेते हैं। टेक्स्ट इंसर्ट कर लेते हैं, लोटी फाइल्स डॉट कॉम, ये वही वेबसाइट है। इसका डिस्क्रिप्शन आपको लिंक, सॉरी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, और या फिर आपको लिंक ढूंढने की ज़रूरत भी नहीं है। आप डायरेक्ट अपनी एप्लीकेशन ओपन करें और वहाँ से एस वी जी पे क्लिक करें, इंसर्ट एस वी जी, और वहाँ पे ब्राउज़ का ऑप्शन होगा एक डायरेक्ट वेबसाइट का, तो वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं एस वी जी जितने आप चाहें, जैसे आप चाहें। तो इसका कलर चेंज करते हैं, ये देखिए।
अब जितने चाहें जैसे चाहें आप उस तरह के कैरेक्टर्स इसमें ऐड कर सकते हैं। काफ़ी सारे इसमें अच्छे कैरेक्टर्स भी दिए हुए हैं, लेकिन आप डाउनलोड आसानी से कर सकते हैं, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। याद रखिएगा वेबसाइट्स का नाम लोटीफाइल्स डॉट कॉम।